बेन सीटी लाइम नियूज की एक पुकार घर पे रही सोपडिवार इस्टे हो इस्टे शेफ सीबियसी दसवी के रिजल्ट में अनुमंदल टॉप की केसव राज बकरी अनुमंदल के नाकोठी प्रखंट छेतर के समसा पंचायत इस्थित संजीव अचार के पुत्र केसव राज ने 474 अंक लाकर गाउं में खुसहाली का महौल छेर दिया है बताते चले की प्रखंट छेतर के ही राजींग मून पवलिक स्कूल बिश्नुपूर में उन्होंने अपनी पढाई कर 94.8 परतिशत मार्च लाया जिसे सबसे ज़्यादा गनित में पूरे से 100 में 100 अंक लाया है देखिए क्या कुछ कातर दिख रहे हैं अनुमंदल टॉपर केशब राज आज हम बात करने वाले हैं ब्यगूश राय जिले के बखरी अनुमंदल अंतरगत टॉपर केशब राज का जिन्होंने एक छोटा से पंचाइट शमसा से अपना पढाई किया और CBSC के 2020 के रिजल्ट में 474 अंक लाकर पूरे गाउं अपने पंचाइट एवं पूरे अनुमंदल को खुशनमा बनाया है तो आज हम इन से बात करने के लिए यहाँ उपस्थी तुग है पहले तो आपको बहुत बहुत बढ़ाई कि आपने 477 मार्क्स लाया और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपने 474 अंक लाया तो आपको कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है जितना मैंने एक्सपेक्टेशन किया था उससे थोड़ा कमाया है बस और आगे के एक्जाम में जो मेरा टार्गेट है उसको मैं इसमें में इसमें करूँगा अभी जो CBSC का रिजल्ट आया है उसके अनुशार आपने जो चाहा उसके अनुशार रिजल्ट आया है या उसमें कुछ कमी रही है कुछ कमी रही है मैंने थोड़ा डिलाई कर देता परने में इसलिए मैं तो 98 तक जाता लेकिन 12 में गजाम में जरूर 98 आएगा मतलब 94.8 पर सेंट अभी आपका रिजल्ट आया ये भी काबिल ये तारीफ है और नेक्सक्त प्रहुस आपसे और 44ShaWritar marks आपको है तो इसमें सबसे ज़्यादा किस subjects है सबसे ज़्यादा मैं किस से है कितना marks है math है 100 है मैंस मैंस में 100 हैं तो आपने math फे ज्यादा फोकॉस किया था math के stick teacher यहाँ my representative teacher रस प्रोफेसर ने तावी में में 10 ज fare दाया मैं के बसकोiders गुनें झालब इंच उन्लोग मोरी बहुति योगदान, आपके मारीक दर्शन के बारे में पूछना चाहूँ का तो किमेक मारीक दर्शन पैंक आप आप चलकर इतना अच्छे मारक द यह हैं? मतलब आपके आदर्स कौन? साथ से पहले तो मैं अपने माता पिता अधिने बात देना चाहता हूँ क्योंकि मेरे माता पिता हैं मेरा माक दर्शन करते थे कोस्चन हम बेज़ते थे पापाजी के वर्चेप पे बेज़ते थे उसका सॉल्यूशन इसके बाद इसकोल में टीचर सब बेगर ब् inde comprar किये किस सॉल से पढ़ाई किये थे कि राइजिंग मनपादीक श्कुल लिषन्फुरनावकः उन इसकोल के सभी टीचर मतलब आपको support किये थे आपको इसकोल के सभी टीचर support किये थे इंजिनिरिंग में जाना है, उसके आज यू पी एससी से आइस बनना है, और मैं अपने छोटे जुनियर्स को यही दिना चाहता हूं, प्रिरना कि वी टार्गेट सेट करके पराय करें, छे साथ गंटा एक दिन में, तब ही वो यह लग्छ मुकाम हासिल करवाएंगा, और मतलब इसी बार यह भी पास हुई है, मेरे साथ ही, बहुत मेहनत की वी, कुछ एक्षप्रेशन से कम आया है, इनका क्या नाम है, अक्रतिक साराज, बहुत बहुत धन्यवार केशप जी, आप इसी तरह प्रियास करते रहें, मेहनत करते रहें, जिससे आगे भी आप अपने परिवार को, अपने पंचायत को अपने जीले को चार चान्द लगाईए, और आपकी जो एक्सपेक्टेशन है कि आप आगे UPSC क्रेक करें, तो मेरी सुबकामनों आपके साथ है कि आप आप आगे UPSC क्रेक करें, बहुत बहुत धन्यवार, शर, आज आपके पुत्र केशव आज 474 मार्क्स लाके अनुमंडल टॉप किये हैं और मैट्स में 100 मार्क्स लाए हैं यह काबिले तारीफ है मतलब आपको कैशा अनुभा वोड़ा कितनी हर्स है आप में बहुत हर्स है बहुत खुश है और इसी तरह हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो खूब आगे और हम हमेशा बोलते रहते हैं कि slow and study wins the race और हमेशा अपने मेहनत पर चलने वाला योद्धा जो है अपने गूल को एचीव कर लेता है और हम इसे उमीद भी यही रखते थे मैथ पर इसका ज्यादा हम लोग फोकस करते थे मैथ और साइंस पर कि मैथ और साइंस खूब सब्सब्जेक्ट को भी पहले लूप से अध्यान करो और वही किया थोरा सक कम है तो हम लोग बुष्टप किये हैं इसको की आगे वाला एक्जाम में इसको इसको इचीव करो और अपने गोल को प्राप्त करो सबसे पहले इंजिनियर बढ़ाने का खौब है हम एक मामूली स सिक्षक हैं और हम चाहते हैं कि हम से बेटर हमारा बच्चा हो हम इसको अपना संसकार दें ताकि साधा जीवन उच्च विचार साधा जीवन रहे और विचार उचा रहे गोले चीव हो जाए और धीरे धीरे अपने मेहनत को सफल बनाते रहें ठीके सर बहुत बहुत कर दो